जी टीवी का जबरदश टीवी शो या यू कहे रोमेंटिक ड्रामा टीवी शो प्यार का पहला अध्या शिव शक्ती जिसकी कहानी के साथ साथ किरदार भी फैल्स के दिलों को जीत रही है वही टीवी अक्टर्स निक्की शर्मा इस टीवी शो में शक्ती के किरदार में नदर आ रही है और इनका किरदार फैंस को पूरी तरह से वश्रिभूत कर रहा है लेकिन क्या आप सभी दिल्चस्ट बात जानते हैं शक्ति के किरदार के लिए टीवी अक्टर्स निक्की शर्मा शो के मेकर्स की पहली पसंद नहीं थी उन्होंने टीवी की तीन पॉपलर हैसिनाओं को ये किरदार निभाने का सुनहरा अवसर दिया था तो आएए उनके नाम बताते हैं तीसरे नंबर पर आती हैं रीम समीर शेख जियां दोस्तों कहा जाता है और मीडिया रिपोर्स में ऐसी खबरे सामने आई थी कि रीम समीर शेख को सबसे पहले शक्ति का किरदार ओफर हुआ था लेकिन ना जाने क्यों रीम शमीर शेख ने शक्ति के किरदार को निभाने से साब सब इंकार कर दिया शो के मेकर्स को कहा तो यह भी जाता है कि उनी दिनों रीम ने एक दूसरे प्रोजेक्ट को साइन कर चुकी थी जिसके चलते शो के मेकर्स को मजबूरन मना करना पड़ा शक्ति के किरदार के लिए रीम शमीर शेख को दूसरे नमबर पर कौन आता है दोस्तों दूसरे नमबर पर आती हैं ये भी काफी पॉपलर अदकारा है टेलिविजर इंड़स्टी की जिया शंकर जिया शंकर को भी दिल्चस बात बता दे शक्ति का किरदार ओपर हो चुका था और जिया शंकर इस किरदार को निभाने के लिए काफी जादा इंट्रेस्टेड भी थी लेकिन एन वक्त में जिया शंकर ने भी एक दूसरे प्रड़ेट को साइन कर लिया था कहा जाता है कि इन्होंने मराथी मुवी को साइन कर चुकी थी जिसके चलते मेकर्स को मना करना पड़ा वही नंबर बन पर कौन आता है दोस्तों नंबर बन पर आती है जैस्मीन भसीन जैस्मीन भसीन का भी एक वक्त में टेलिवीजन इंड़स्टी में खूब सिक्का चलता था और इसी को देखते वे, इनकी पॉपलिटी को देखते वे शो के मिकर्थ ने, इनके पास शक्ति का किरदार लेकर गए थे, लेकिन इन्होंने इस किरदार को ठुकरा कर अपने पैरों पर ही कुलहाडी मार ली, और उन्होंने ये कारण बताया, कि फिलाहलों टेलिविजन इंडेश्टी में वाप्ती का इनका कोई भी इरादा नहीं है, मोहतरमा जैस्मिन भसिन का, इन तीनों एक्टरसेस के मना करने के बाद अंत में ये किरदार हाथ लगा, निक्की शर्मा के हाथों और निक्की शर्मा ने इस किरदार को दोनों हाथों से कबुला, और अपने शक्ती के खिरदार में नदर आ रही हैं और फैंस की दिलों को पूरी तरह से जीत रही है, वैल आज के खास वीडियों में बस इतना ही दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर करें,